शारुक खान की फिल्म Zero हाली में रिलीज हुई और ये फिल्म ओडियन्स को कुछ खास इंप्रेस नहीं कर पाई SRK की आक्टिंग ने भले ही लोगों का दिल जीता हो लेकिन स्टोरी लाइन ने लोगों को नाराज कर दिया और शायद इनी रिव्यूज के कारण कंगना रनौत ने भी नहीं देखी SRK की फिल्म जी हाँ हाली में हुए Christmas Celebrations के दौरान कंगना ने इस बात को एकसेप किया कि उन्होंने Zero फिल्म देखी ही नहीं है और अब रोहिट शटी ने भी दे दिया एक शौकिंग बयान शारु खान के साथ काम करने के बारे में उन्होंने कहा कि वो SRK के साथ अब काम नहीं करना चाहते दरसल बॉलिवुड हंगामा को दिये इंटर्व्यू में उनसे पूछा गया था कि वो SRK के साथ काम करेंगे या नहीं तब उनका जवाब था I don't know, right now it's not happening For two or three years, I don't see it happening The way I have planned my stuff, but let's see वेल उन्होंने फिल्म दिल्वाले को लेकर भी की बात और कहा It's sheer bad luck that the film did not release everywhere and maybe somewhere we went wrong That happened two years and we have left it I don't want to talk about it anymore लगता है शारु खान के लगातर फ्लॉप फिल्मों को देख कर रोहिट शटी रिस्क नहीं लेना चाहते फिर चाहे उन्होंने SRK के साथ मिल कर चन्नाय एक्स्प्रेस जैसे hit ही क्यों ना दी हो आपको क्या लगता है क्या ये सही बात है Do post your thoughts in the comment section below